अज़ दू नमस्कार आदाव सब्सक्राइब आप देखर ग्रेटराइब चानल दूस्तो आज की दो में बात करने जा रहा हूं कि आप किस तरीके से एक छोटा सा सेट अप बान सकते हैं छोटा सेट अप का मतलब यह एड़टाइजम में ज्यादा तर यूज होता ही वाला से अपिक रहेगा मैं पूरे डिटेल बता हूं करेंशन के साथ बता हूंगा श्रीयों से वीडियो शुरू करते हैं वीडियो पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लिए तो दोस्तों इन टाइप के जो सेट अप होते हैं इसमें में आपका होता है सोर्स क्योंकि वह सोर्स चैनल बाटरी दो तरीके से आप डाल सकते हैं पहला होता है बैटरी के थरू जो कार बैटरी होती है इसमेंisi 24 वोल्य की बीच में रहता है वह यूस कर सकते हैं और दुसरा बादा ह होता है जनरेटर अब जनरेटर जो है जय वि क्यूंकर मतलब इशनरीर नहीं कर रहा हूं जो दूसरे generator होते हैं डीजल वाले जो sound जादा करते हैं तो उसके current से आपका noise ज्यादा create होगा तो आपका जो announcement है मतलब जो भी चीच का आप announcement करें हो clear नहीं आएगा क्योंकि बीच में आपका generator का आवाज भी आते रहेगा उसका आवाज इसलिए आ रहा है क्योंकि आपने low wattage speaker connect किये हैं जनरल सी बात है कि आप उसमें heavy wattage speaker connect नहीं करेंगे क्योंकि आपको उतना ज्यादा sound का जरुत नहीं है ठीक है क्योंकि आप इसमें driver unit भी connect करेंगे और आपके चोटा हाती है कोई pickup दूसरा भी है तो उसमें आप क्या कर सकते हैं अगर आप छोड़ा setup आनना चाहते हैं तो आप मात्र बारा वोल्ट का एक बैटरी ले लेजी बारा वोल्ट के बैटरी के लिए आपको जो suitable amplifier रहेगा वो आपका ये आपके सामने देख सकते हैं आउज़ ठीक है तो उसमें आप सेट कर सकते हैं कितना voltage आपको output जो आपको power है वो चाहिए रहता है ठीक है connection किस तरीकी से कर सकते हैं आपको दिखा देता हूँ ब्लेक वाला पॉजटिव रहेगा बल्यक वाला नेगेटिव रहेगा ठीक उसी तरीके से आप उसके आप जो आपका ट्राइवर दिया रहेगा उसमें बहुत बाकशी साकते हैं ठीक है और पिछह कुछ कुछ करने इस एंब्लिफार में करने का ज़रूत नहीं है व्योंकि आपने supply दे दिया है और output आपने driver unit है उसमें connect कर दिया है तो line out से आप दूसरा amplifier में connection कर सकते वाट अभी फिलाल उसकी जरुवत नहीं है क्योंकि हम सिप छोटा सा setup बांध रहे हैं 12 वोल्ट में operate करने के लिए सिप यही amplifier suitable है फिलाल और और भी amplifier रहते हैं जैसे कि अगर आप 24 वोल्ट में जलाना चाहें तो ऐसे से 250M यूज कर सकते हैं अगर 36 वोल्ट में जलाना चाहें तो से बड़ा amplifier यूज कर सकते हैं जैसे आप वाटेज बढ़ाएंगे वैसे वैसे उसका वोल्ट भी बैटरी का जो consumption रहेगा वो भी बढ़ जाएगा तो उसी लिए आप को प्र सिंपल जिस तरीके से मैंने हाँ connection दिखाया है वही connection रहेगा बट इसमें बीच में आपको एक switch लगा जेगा है switch दोनों में लगाना है एक में नहीं क्योंकि इसमें क्या fluctuation कभी के बार होती है तो आपका amplifier खराब हो सकता है fluctuation क्यों होती है क्योंकि जब भी आप देखे ज़ तो दोस्तों अब बात करते हैं थोड़ा हैवी सिस्टम में हैवी सिस्टम में अगर आपको 250 वाट का amplifier करना है तो सबसे पहले उसको जो requirement है उसको run करने के लिए तो 24 वोल्ट है आपको क्या करना पड़ेगा 12 वोल्ट की दो बैटरी लेना पड़ेगा इस बार आपको दो ब यूँकि आपको 24 वोल्ट का requirement रहता है और जो गाड़ी की जो बैटरी लगे रहती है उसको आप दूसरे सिरीज मेकनेट नहीं कर सकते है और आपका जो अंदर गाड़ी में है उसमें short circuit हो जाए मनलब over voltage हो ने करना short circuit हो सकता है ठीक है तो यह चीज हो गया तो अब क्या करे आपको दो बैटरी लगेगा 12 वोल्ट की दो बैटरी लीजिए और उसको सीरीज मेकनेट कर लीजिए सीरीज मेकनेट करने के बाद 24 वोल्ट हो जाता है अगर आपके पास एक सिंगल बैटरी है 24 वोल्ट का तो भी आप उसको यूज कर सकते है इसमें आप driver unit नहीं connect कर सकते देखिए लोग अभी क्या करते हैं कि जैसे कि अभी मैं यह बता रहा हूँ यहाँ आप SRX250DX के दो speaker आप ले लीजिए और connect कर देजिए इस amplifier के साथ connection आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ किस तरीके से होगा ठीक है तो connection इस तरीके से हो जाएगा और input के लिए आप connection सो कर देता हूँ एक और चीज़ अगर मान लिजे आपको sound कम है मलब 200W से ज्यादा sound नहीं आता है धमक थोड़ी से आएगी यूँकि आप box यूज़ कर रहे हैं ठीक है तो काफी अच्छा sound quality आजाता है बट अगर आपको sound थोड़ा और ज्यादा चाहिए तो आपको driver unit करे करना पड़ेगा उसके लिए जो मैंने previous अभी बता है सेम वही process आप इसमें कर सकते हैं सेम वही amplifier लगेगा एक driver unit लगेगा और एक आपका जो trumpet हो आप सामने ऊपर की तरफ लगा दीजे और जो आपका supply के लिए आप गाड़ी का supply से आप यूज़ कर सकते कोई problem नहीं होगा क्योंकि क्या होता है जैसे मैंने बताया है तो वोल्टेज खीचता है और आपका क्योंकि यहां पर मैं आपको करनेशन कर रहा हूं क्योंकि इस एम्लिफायर में 24 वोल्ड का requirement है तो आपको 12 वोल्ड करनेशन कर रहा हूं करना सेरीज में कुछ इस तरीके से माइनस प्लस को आप आपस में जोड़ देंगे और उसी तरीके से प्लस और माइनस के रस्पेक्टिवली आप जो एम्लिफायर के सेक्शन है डी सेक्शन जहां 24 वोल्ड लिखा हूआ है वहां पर कर देंगे जैसे यहां पर आपको इलु इसमें आपको पॉजिटिव टर्मिल करनेट कर दीजिए इस तरीके से एक सेक्शन कंप्लेट हो जाता है बट अगर आप चाहते हैं कि इसमें ड्राइवर यूनिट भी करनेट करना है आपको पिछले जो इमेज में दिखाया था जिस तरीके से आप करना चाहा रहे थे तो आप देख सकते इसका जो ऊपर का अपको बस कॉम और आपका हन्रेट वोल्ट में आपका ड्राइवर उनिट करना है बारव डिसी सप्लाइब दे देंगे तो उसके बाद क्या होगा आपको इसमें इनपुट देना है इनपूट कौन से अप्लेवर में देंगे अगर यह सि और करनेशन ले सकते हैं और आपके जो बड़े अम्प्लिफाइर हो उसके लाइन में करनेट कर देजे इस तरीकिए से फूरा करनेशन कम्प्लेट हो जाता है अच्जार्ण नहीं